हेलो फ्रेंड जैशी किश्ना से के हम प्यारा से जभला बनाना बताएंगे बहुत कर देखिद कम समय में और स्वींग मसीन में से अभी भाव्य से अटना प्यारा उपाल को पहानाकर दिखाती हो तो यह मैंने ब्ढब कल लेट्ल को भालिया इनको हमें हैंड डालते हुए नैक में डालना है और दूसरा है डालना है और एसे करके पैना देना है आप देखिए मैंने एक लेस लिए है और इसको ऐसे फोल्ड करते हुए मैचिंग के लिए है और यहां पे ऐसे लगा लेंगे तो सुन्दर सा यह जबला कम्प्लीट हो जाएगा तो यहां पे इसको पिन अप कर देंगे आप जाएं तो डोरी बना के भी इसमें लगा सकते हो या पिर एसी भी पहना सकते डिला-धिला रहेगा तो उतना भी तो इसको मैने पहले कट करेंगे तो मैंने कपड़ा लिया है और इसको मेरे लेंठ देगें, लेंगें миने फोर हाफ काल हई झेडें गइव हमारी 12 पेशों तो फोल्ड करoop 타क महण ने छोड़ाएं काल कने तो ऐसी कुट कर लिए और के के मिन लेंगे अच्छा नוח दूल को थीमीं हम आथ नियुक्स कूल करेंगे अब यह हम ऐसे फोल्ड करेंगे एक बार ही दूसरी बार फोल्ड करते विए के यहांपे सिलाई कर लेंगे यहां पर हम छोटा छोटा टक लगाकि यहां पे सिल covenant है तो हम इसको सिल के कंप्लीट करेंगे ऐसी हमें दूसरा भी श्ट्रिप कंप्लीट करना है जैसे हम याला श्ट्रिप कंप्लीट कर रहे हैं तो हम इसको कंप्लीट कर लेते हैं झाला श्ट्रिप कंप्लीट कर रहे हैं कि अब देखिए हम इसको सिल लिया है हमने और इसको हम कट करके निकाल लेंगे अब हम देखिए इंची टेप लेंगे और हमें 1.5 इंच का निशान लगाना है इधर से भी लगाना है सेम प्रोसस से उधर से भी 1.5 इंच का निशान लगाना है और अब इसको हम फोल्ड करके सिलेंगे सेम प्रोसस से हम दूसरा भी श्ट्रिप कंप्लीट करेंगे तो यहां पर हमें जो हमने निशान लगा है उत्ता हमें यह सिलके कंप्लीट करना है ऐसी हमें दूसरी से भी कंप्लीट करना है जो दूसरी श्ट्रिप है उसको सेम प्रोसस हैं पहले नीचे से लेंगे फिर दूनों साइड के अगल बगल भी सिलके ये कम्प्लीट कर लेंगे कोउडि और, मैंने येक श्ट्रिप कट किए है और इसकी लेंद क recaude और, फूरी फूरे फाने का कोई तो यहां से नापेंगे तो यह हमारे 1-2 इंच अब आई इसको हम यहां एक पूरी फूरत ये दूनों सब्सक्रgn भी सिलकी दूर्ब बगलर खेए और इन यहाँ पर हमें स송 दोनों पार्ट को थीधा रखना है फिर ऐसे या उल्टा रख और अलाव हमें इसा स्ट्रिप और प्लावेशं करें पूरा हम पूरी श्ट्रिप हम इसमें दौनों पार्ट में अटेच कर लें जो बीच की इत है जो हमsmfounded टेच कर्दा चेए पूरी पक्की सिलाई लगा अटेच करनेगे थोड़ा से फोल्ड करने inn스ाट kes Kathleen करेंगे उसके बाद हम इसको सिलेंगे जिसे ये हमारा साइट का कप्ड़ा सेफ हो जाएं तो हम इसको सिल के और इह इन दोनों पार्ट में जैसे हम नेफा में फोल्ड करते हैं सेम प्रोसेस से इसको भी फोल्ड करेंगे उसके बाद हम इसको सिल लेंगे जैसे यह हमारा साइट का भी कपड़ा सेफ हो जाए तो हम इसको सिल के पूरा हमें यह इन दोनों पार्ट में अटैच करनी है तो यहां पर हम पक्की सिलाई लगाते हुए इसको अटैच करेंगे एक पार्ट जैसे अटैच करें सेम प्रोसेस से हमें दूसा पार्ट भी इसमें अटैच करना है तो हम देखिए इस तरह से एक पार्ट पहले अटेच करके आपको दिखाते हैं सेम प्रोसेस से हमें इसी के जश्ट बगल में लगाते हुए उसको भी अटेच कर लेना है अब दूसरा पार्ट रखेंगे उसको भी ऐसे करके अटेच करते हुए हम कम्प्लीट कर लेते हैं अब देखिए हमने अटेच कर लिया अब इसको बैक में लाएंगे और बैक में लाते हुए अब यहां पर हम इसको फोल्ड करके जैसे नेफा लगाते हैं सेम प्रोसेस से हम इसको फोल्ड करके सिलेंगे तो यह ऐसे एक बार फोल्ड करेंगे फोल्ड करते हुए हमें इसमे पक्की सिलाई लगा के अटेच करना लेकिन आगे की तरफ जो लगाएंगे सिलाई वह बिल्कुल टक छोटा छोटा लगाना है जैसे हमारा सिलाई आगे की तरफ दिखे नहीं तो हम इसको कम्प्रीट कर लेते तो दिखे हमने अटेच के लिए अब दोनों पार्ट को ऐसे पकड़ेंगे और यहां पे जो हमने शिलाई लगा थी उसके नीचे जो दो इंच का गैप है धाई इंच का उसको भी हम सिल लेंगे तो यह ऐसे रखना है और रखते वे हमें यहां पे भी सिल करके इसको दोनों प करके दोनों के लिए अब देखे हमने इसको सिल लिया है सिलने के बाद हम ने एज हमने इसको सिल लिया है और इसकी लेंथ हम आपको बताए हैं तो यह हमने पूरी नापी नापी है तो यह हम ने सेसे हमें 6 इिन्च हम लिया है ठीक है और झोल रिखते पर सब्सक्राइब कि लए हैं और चिरत काउज लेंगे अशन रलिखने चाथ के में लगी से लिखना यह Кर Defense Center लमकू Déघो हमों तो अब देखें दोनों पार्ट को पकड़ाया और दोनों पार्ट को पकड़ते हुए फिर यहाँ पे हमें सुई की हैप से इसको हम सिल लेंगे कि नौट लगाएंगे यहां पर गांट चाइसी लगएगी और फिर लडू गोपाल को तो अनकफरटेबल लगेगा इसलिए हम यहां पर शेलेंगे आप चाहए कि हलें कि मसीन से बी ऐसी से वाक। तो इसको को में अपके लिए नाच कर लेंगे और अटार्च करने के बाद हम फिर उसको कट कर लेंगे बहुत लोगों पास जैसे मसीन नहीं होती है उनने थिकत होती है लड़ो बाल ऑक मारता है बहुत इक अज़ार की ड्रेस बैसे बनाने में गये हैं तो फिर इसे सिल करने ओका ओलास्टिक कर लिए लाश्टिक रोच तो देखिए अब इसको दोनों पार्ट को लेते हुए हम इसको भी अटेच कर लेंगे अब देखिए हमने इसको भी अब इसको टर्ण करके सीधा कर लेंगे तो हमारा यह पार्ट कमप्लीट हो गया और ड्रेस कमप्लीट होगी है अब लड़ो पाल को हम पैना देंगे तो देखिए हमने यह कंप्लीट कर लिया है और लड़ू गोपाल के उपर बिल्कुल कमफर्टेबल आई है अब जरू बताएगा आपको यह कैसी लगी अच्छी लोगी तो लाइक जरू करें कमेंट्स करके जरू बताएगा में चैनल पर नहीं है तो सब्सक्राइब करना बि जरू किस्ना